नमस्कार साथियो आज हम बात करेंगे 24 मई 2020 वार रविवार के पंचांग के बारे में तो साथियो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप से कुछ आगरे करना चाहूंगा अगर आप हमारे चैनल पर नई आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर की बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिये और बैल आइकन को जरूर दबाएं ताकि कोई भी नई वीडियो आये तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंशता रहे तो आएए देखते हैं क्या कुछ रहने वाला है आज के पंचान में तो साथियो विक्रम समवत 2077 है सक समवत 1942 बात करें आज की तिथी की तो तिथी है दिवित्या 25 मई एक सुबह एक बजे तक इसके बाद पक्ष है सुकल पक्ष नक्षत्र है मरगशीरा पूंड रात्री तक इसके बाद मा है जेष्ट अब बात करते हैं आज के सूर्य वैच चंदर की तो सूर्य उद्य है 5 बज़ के 9 मिनट पे सूर्य अस्थ है 6 बज़ के 41 मिनट पे सूर्य राशी रहेगी वर्षब में इसके बाद बात करते हैं चंदर उद्य की तो यह है 6 बज़ के 15 मिनट पे चंदरास्त है 8 बज़ के 14 मिनट पे चंदरास्षी रहेगी वर्षब में 5 बज़ के 34 मिनट तक और उसके बाद रहेगी मिथोन में अब बात करते हैं 24 मई 2020 के शुब मुरत की तो शुब मुरत के अंतरगत आप अपने सभी शुब कारे पूर्ण कर सकते हैं तो यहाँ पे अभीजीत मुरत का समय है 11 बज़ के 28 मिनट से 12 बज़ के 22 मिनट तक इसके बाद अमरित काल का समय है 8 बज़ के 53 मिनट से 10 बज़ के 35 मिनट तक अब इसके बाद बात करते हैं आज के अशुब मुरत की तो अशुब मुरत के अंतरगत दुष्ट मुरत का समय है चार बज़ के 22 मिनट से पांच बज़ के 40 मिनट तक इसके बाद कालवेला का समय है ग्यारा बज़ के 27 मिनट से बारा बज़ के 22 मिनट तक इसके बाद कुलिक काल का समय है चार बज के 22 मिनट से 5 बज के 40 मिनट तक इसके बाद यम गंट का समय है एक बज के 16 मिनट से 2 बज के 10 मिनट तक इसके बाद कंटक का समय है नो बज के 49 मिनट से 10 बज के 33 मिनट तक इसके बाद यमगंड का समय है 11 बज के 54 मिनट से 1 बज के 36 मिनट तक इसके बाद राहुकाल का समय है 4 बज के 69 मिनट से 6 बज के 40 मिनट तक इसके बाद गुलिकाल का समय है 3 बज के 17 मिनट से 4 बज के 69 मिनट तक तो साथियो अब बात करते हैं आज के वरत और त्योहार की तो आज है यहाँ पे चंदर दर्शन तो साथियो यह था आज का पंचांग अगर हमारे द्वारा दी गई जानकार यह आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले जै माता दी